नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे daily Chhattisgarh current affair series में। आज हम 21 जुलाई के करेंट अफेयर्स के बारे में चर्चा करेंगे। इस वीडियो की PDF आपको हमारे Telegram पर मिल जाएगी। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें हमारे इस यूट्यूब चैनल को। चलिए, पिछले वीडियो में हमने जो भी पढ़ा था उसका क्विक रिविजन हम कर लेते हैं। वर्ष 2023 में वजन त्योहार का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? 1 अगस्त से 13 अगस्त तक किया जाएगा। छत्तीसगढ़ विधानसभा में वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए कितने करोड़ रुपए का पहला अनुपूरक बजट पारित किया गया है? तो 6032 करोड़ रुपए का अनुपूरक बजट पारित किया गया है। भारत सरकार ने किस जिला अस्पताल को राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन मानक लक्ष्य और मुस्कान कार्यक्रम के अंतर्गत गुणवत्ता प्रमाण पत्र जारी किया है? तो बस्तर को किया है। छत्तीसगढ़ी नाटक सुराजी गांव का विमोचन निम्नलिखित में से किसने किया है? श्री भूपेश बघेल जी ने किया है। भूमि अभिलेखों के पूर्ण डिजिटलीकरण के लिए छत्तीसगढ़ के किन दो जिलों को प्लेटिनम सर्टिफिकेट से सम्मानित किया गया है? सरगुजा और बेमेतरा को किया गया है। छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2023 का शुभारंभ निम्नलिखित में से किसने किया है? श्री भूपेश बघेल जी ने किया है। छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2023 का शुभंकर क्या है? बछरू है। छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा मानव निर्मित शिवलिंग कहाँ है? चित्रकूट बस्तर में है। छत्तीसगढ़ में हरेली त्योहार के अवसर पर किस अभियान की शुरुआत की जा रही है? रोका छेका अभियान की शुरुआत की जा रही है। पिछले वीडियो का क्विज क्वेश्चन है कि राज्य शासन के स्वास्थ्य विभाग और टाटा ट्रस्ट ने मिलकर राज्य के कितने शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों को हमर मॉडल अस्पताल के रूप में विकसित किया है? तो इसका सही उत्तर है 23 अस्पतालों को। चलिए आज के पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। नवसृजन एक परिचर्चा के पोस्टर का विमोचन किसने किया है? इसका सही उत्तर ऑप्शन बी श्री भूपेश बघेल जी ने किया है। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी ने विधानसभा परिसर में स्थित अपने कार्यालय में वेदिका फाउंडेशन एवं गुंजन्स आयोजन के संयुक्त तत्वाधान में अगस्त माह में आयोजित होने वाले कार्यक्रम नवसृजन एक परिचर्चा के पोस्टर का विमोचन किया है। कार्यक्रम संचालिका श्रीमती गुंजन चौहान चंदेल ने बताया कि उक्त कार्यक्रम में महिला उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए छत्तीसगढ़ शासन की योजनाओं एवं प्रयास पर चर्चा होगी। कार्यक्रम में परिचर्चा हेतु विषय विशेषज्ञों को आमंत्रित किया जा रहा है। साथ ही स्व सहायता समूहों की महिलाओं द्वारा उत्पादों को स्टॉल में प्रदर्शित एवं विक्रय किया जाएगा। यह कार्यक्रम Raipur के पंडित दीनदयाल उपाध्याय ऑडिटोरियम में आयोजित किया जाएगा। इस अवसर पर श्रीमती श्रुति जैन भी मौजूद थी। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में पामगढ़ टाइम्स मासिक पत्रिका का विमोचन किसने किया है? इसका सही उत्तर ऑप्शन सी श्री भूपेश बघेल जी ने किया है। तो पुस्तक का नाम क्या है? पामगढ़ टाइम्स मासिक पत्रिका, जिसके संपादक श्री उदय हरबंस है, इस जिसका विमोचन मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल द्वारा किया गया है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पर आपको यह भी पूछा जा सकता है एग्जाम में कि पामगढ़ टाइम्स मासिक पत्रिका के संपादक कौन है, तो ध्यान रखिएगा श्री उदय हरबंस जी हैं।
अगला प्रश्न है, पिछले पांच सालों में प्रदेश के कितने अस्पतालों को केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन मानक प्रमाण पत्र एन क्यू एस प्रमाण पत्र दिया जा चुका है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सौ। छत्तीसगढ़ के शासकीय अस्पतालों में स्वास्थ्य सेवाओं की गुणवत्ता में लगातार सुधार हो रहा है। उत्कृष्ट स्वास्थ्य सेवा और मरीजों को बेहतर इलाज उपलब्ध कराने वाले प्रदेश के सौ अस्पतालों को केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा एन क्यू ए एस प्रमाण पत्र दिया जा चुका है। पिछले पांच वर्षों में ही प्रदेश के इन अस्पतालों का भारत सरकार द्वारा गुणवत्ता सर्टिफिकेशन किया गया है। इसमें बलरामपुर से लेकर सुकमा तक के जिला अस्पताल, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और उप स्वास्थ्य केंद्र शामिल है। राज्य के कई शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों को भी गुणवत्ता प्रमाण पत्र से नवाजा जा चुका है। छत्तीसगढ़ में एक अप्रैल 2018 तक राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन मानक प्रमाण पत्र प्राप्त एक भी अस्पताल नहीं था। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय नई दिल्ली द्वारा वर्ष 2018-19 में पहली बार छत्तीसगढ़ के छह अस्पतालों को राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन मानक प्रमाण पत्र प्रदान किया गया था। इसके बाद 2021-22 में तिरालीस और 2022-23 में 36 अस्पतालों का सर्टिफिकेशन किया गया है। चालू वित्तीय वर्ष 2023-24 में अब तक नौ अस्पतालों को यह प्रमाण पत्र प्राप्त हो चुका है। मुस्कान कार्यक्रम के अंतर्गत शिशु स्वास्थ्य संबंधी उत्कृष्ट स्वास्थ्य सेवाओं के लिए भी राज्य के चार अस्पतालों को गुणवत्ता प्रमाण पत्र जारी किया गया है। अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री विशेष स्वास्थ्य सहायता योजना के अंतर्गत छत्तीसगढ़ में अधिकतम सहायता राशि की सीमा 20 लाख रुपए से बढ़ाकर कितने लाख रुपए की गई है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 25 लाख रुपए। मुख्यमंत्री विशेष स्वास्थ्य सहायता योजना के अंतर्गत अधिकतम सहायता राशि की सीमा को 20 लाख रुपए से बढ़ाकर 25 लाख रुपए की गई है। अब आप पूछेंगे सर कि विशेष स्वास्थ्य सहायता योजना क्या है, तो उसके बारे में मैं आपको बता देता हूं। तो राज्य के नागरिकों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा मुहैया कराने तथा दुर्लभ बीमारियों के इलाज में होने वाले व्यय से बचाने हेतु राज्य शासन द्वारा संजीवनी सहायता कोष का विस्तार करते हुए मुख्यमंत्री विशेष स्वास्थ्य सहायता योजना प्रारंभ करने का निर्णय लिया गया है। इस योजना के अंतर्गत चिन्हित दुर्लभ बीमारियों के लिए राज्य के पात्र परिवारों को अधिकतम 20 लाख रुपए तक के इलाज की सुविधा प्रदान की जाएगी। छत्तीसगढ़ एक ऐसा पहला राज्य है जो इतनी बड़ी राशि अपने राज्य के नागरिकों को इलाज हेतु प्रदान कर रहा है, जिससे स्वस्थ एवं बेहतर छत्तीसगढ़ का निर्माण किया जा सकेगा। दोस्तों, इसमें मुख्यमंत्री विशेष स्वास्थ्य सहायता योजना में पहले 20 लाख रुपए तक इलाज के लिए सुविधा प्रदान की जाती थी, उसको अभी वर्तमान में बढ़ाकर मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी ने 25 लाख रुपए करने की घोषणा की है।
विधानसभा में मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल द्वारा की गई बड़ी घोषणाएं निम्न है। मुख्यमंत्री विशेष स्वास्थ्य सहायता योजना के अंतर्गत अधिकतम सहायता राशि की सीमा 20 लाख रुपए से बढ़ाकर 25 लाख रुपए की गई है। दस हजार पंचायत सचिवों के वेतन में भी वृद्धि की गई है। पंद्रह वर्ष से कम सेवा काल वाले पंचायत सचिवों को विशेष भत्ते के रूप में पच्चीस सौ रुपए तथा पंद्रह वर्ष से अधिक सेवा काल वाले पंचायत सचिवों के विशेष भत्ते में तीन हजार रुपए तक की वृद्धि की घोषणा की गई है। इससे पचास करोड़ रुपए का अतिरिक्त व्यय राज्य सरकार को पड़ेगा। शासकीय कर्मचारियों को बी श्रेणी के शहरों के लिए नौ प्रतिशत एवं सी एवं अन्य श्रेणी के शहरों के लिए छह प्रतिशत की दर से गृह भाड़ा भत्ता दिए जाने की घोषणा की गई है। मितानिन ट्रेनर, ब्लॉक कोऑर्डिनेटर एवं हेल्प डेस्क ऑपरेटरों की दैनिक प्रोत्साहन की राशि में सौ रुपए प्रतिदिन की वृद्धि की जाएगी, जिसकी घोषणा मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी ने की है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ में सामाजिक सहायता कार्यक्रम अंतर्गत पेंशन योजनाओं की पेंशन राशि में वृद्धि के बाद कितने रुपए पेंशन प्रदान की जाएगी? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पांच सौ रुपए। राज्य शासन द्वारा सामाजिक सहायता कार्यक्रम के अंतर्गत संचालित पेंशन योजनाओं की पेंशन राशि में वृद्धि की गई है, जो 1 जुलाई 2023 से हितग्राहियों को देय होगी, जिसके तहत इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन योजना के अंतर्गत 60 से उन्यासी वर्ष आयु के हितग्राहियों को पूर्व में देय राशि तीन सौ पचास रुपए पेंशन राशि थी, जिसके स्थान पर अब वर्तमान में पांच सौ रुपए पेंशन राशि प्रदान की जाएगी। वहीं उक्त योजना अंतर्गत 80 वर्ष से अधिक आयु के वर्ग के हितग्राहियों को पूर्ववत छह सौ पचास रुपए पेंशन राशि प्रदान की जाएगी। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विधवा पेंशन योजना अंतर्गत तीन सौ पचास रुपए पेंशन राशि की जगह पांच सौ रुपए पेंशन राशि प्रदान की जाएगी। इसी तरह राज्य शासन की सामाजिक सुरक्षा पेंशन और सुखद सहारा पेंशन योजना तथा मुख्यमंत्री पेंशन योजना अंतर्गत पूर्व में देय तीन सौ पचास रुपए पेंशन राशि के स्थान पर अब पांच सौ रुपए पेंशन राशि प्रदान की जाएगी। ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसमें जितने भी योजनाएं हैं उसमें पूर्व में तीन सौ पचास रुपए की राशि दी जाती थी, जिसको बढ़ाकर वर्तमान में पांच सौ रुपए कर दी गई है। तो इस बात का बिल्कुल आप ध्यान रखिएगा, आपको ऐसा भी पूछा जा सकता है कि सामाजिक सहायता कार्यक्रम के अंतर्गत संचालित पेंशन योजनाओं की पेंशन राशि में तीन सौ पचास रुपए से बढ़ाकर कितने रुपए की वृद्धि की गई है, यह भी आपको पूछा जा सकता है। तो ध्यान रखिएगा पांच सौ रुपए की वृद्धि की गई है, सॉरी पांच सौ रुपए कर दी गई है और एक सौ पचास रुपए की वृद्धि की गई है। ठीक है, क्लियर है? कुछ भी डाउट हो तो कमेंट्स में जरूर बताइएगा, उसको हम क्लियर करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, मैं एक बार और अच्छे से बता रहा हूँ, पूर्व में तीन सौ पचास रुपए थी उस पेंशन राशि, उसमें एक सौ पचास रुपए की वृद्धि की गई और वर्तमान में वो राशि पांच सौ रुपए हो गई है। अगला प्रश्न है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार भारतीय पासपोर्ट की रैंक क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अस्सीवां।
हेनले पासपोर्ट इंडेक्स की नई रिपोर्ट के अनुसार सिंगापुर का पासपोर्ट दुनिया का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट बन गया है। इस मामले में सिंगापुर ने एक नंबर पर स्थित जापान को पीछे छोड़ दिया है। जापान इस बार की रैंकिंग में तीसरे स्थान पर है। पासपोर्ट इंडेक्स की रैंकिंग में भारत अस्सीवें स्थान पर है। भारतीय नागरिक बगैर वीजा के सिर्फ संतावन देशों की यात्रा कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, विंबलडन ग्रैंड स्लैम 2023 का मेंस टाइटल किस खिलाड़ी ने जीता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, कार्लोस अल्कराज ने जीता है। स्पेन के युवा खिलाड़ी कार्लोस अल्कराज ने इतिहास रचते हुए अपना पहला विंबलडन टाइटल जीत लिया है। विंबलडन 2023 के मेंस सिंगल फाइनल में अल्कराज ने दिग्गज नोवाक जोकोविच को हरा दिया है और यह उनका दूसरा ग्रैंड स्लैम टाइटल था। यह विंबलडन मेंस का टाइटल जीतने वाले तीसरे सबसे युवा खिलाड़ी बन गए हैं। अल्कराज ने साल 2022 में यूएस ओपन का खिताब भी जीता था। दोस्तों आज के लिए आपका प्रश्न है, आधा अध्याय शीर्षक से प्रकाशित पुस्तक का विमोचन किसने किया है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। इसका सही उत्तर आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों उत्तर गलत हो या सही, आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट जरूर करें। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। आशा करता हूं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you very much.